है। आज का पाठ शुरू करने से पहले मैं आप सभी से एक प्रश्न करना चाहती हूँ। यदि आप कोई अच्छा कार्य करें और उसके लिए आपको प्रशंसा मिले तो आपको कैसा महसूस होगा? जी हाँ, आपको बहुत खुशी महसूस होगी। किंतु वही कार्य यदि किसी और ने किया है और उसके लिए आपकी प्रशंसा हो, तब आपको कैसा महसूस होगा? जी हाँ, तब हमें बिल्कुल भी खुशी का एहसास नहीं होगा, हमें अच्छा महसूस नहीं होगा, क्योंकि वह कार्य जो हमने किया ही नहीं, उसकी प्रशंसा तथा उसका श्रेय हमें मिले, इससे हमें खुशी नहीं होगी। तो बच्चों, ऐसी ही कहानी है गोपाल की, जो हम पढ़ेंगे पाठ तीन में। गोपाल की सच्चाई। बालक गोपाल विद्यालय में पढ़ता था। एक दिन कक्षा में अध्यापक ने बच्चों को गणित का एक प्रश्न हल करने के लिए दिया। बच्चे वह प्रश्न हल ना कर सके। छुट्टी की घंटी बज गई। अध्यापक ने बच्चों को वह प्रश्न घर से हल कर लाने के लिए कह दिया। सब बच्चे घर चले गए। प्रश्न यानी कि सवाल। तो बच्चों, गोपाल नाम का एक बालक विद्यालय यानी कि स्कूल में पढ़ता था और एक दिन उसके अध्यापक ने कक्षा में सभी बच्चों को गणित का एक सवाल हल करने के लिए दिया, किंतु स्कूल की घंटी बजने तक बच्चे उस प्रश्न को हल नहीं कर पाए। इसीलिए अध्यापक ने उन्हें वह प्रश्न घर के लिए दे दिया। अगले दिन कक्षा में अध्यापक आए। उन्होंने बच्चों से अपनी अपनी कॉपी दिखाने को कहा। कुछ बच्चे तो गणित का वह प्रश्न हल करके ही नहीं लाए थे और जो करके लाए थे उनका उत्तर सही नहीं था। अंत में गोपाल की बारी आई। अध्यापक ने गोपाल की कॉपी लेकर उत्तर जांचा तो वह बिल्कुल ठीक था। अध्यापक बहुत प्रसन्न हुए। उन्होंने उसकी पीठ थपथपाई और उसकी बहुत प्रशंसा की। पीठ थपथपाना यानी कि शाबाशी देना। तो बच्चों, जब अगले दिन अध्यापक ने सभी बच्चों को अपनी अपनी कॉपी दिखाने के लिए कहा तो केवल कुछ ही बच्चे थे जो उस प्रश्न को हल करके लाए थे, किंतु उनका उत्तर सही नहीं था। लेकिन गोपाल का उत्तर एकदम सही था, जिसे देखकर अध्यापक बहुत प्रसन्न हुए, बहुत खुश हुए और उन्होंने उन्हें गोपाल को शाबाशी दी और उसकी बहुत तारीफ की।
अपनी प्रशंसा सुनकर गोपाल जरा भी खुश नहीं हुआ, बल्कि उसके चेहरे पर उदासी छा गई। वह सिर नीचे किए खड़ा रहा। ज्यो ज्यो अध्यापक उसकी प्रशंसा करते जाते त्यों त्यों उसकी उदासी बढ़ती जाती। अंत में वह फूट फूट कर रो पड़ा। फूट फूट कर रोना यानी कि ज़ोर ज़ोर से रोना। तो बच्चों, आपने देखा कि गोपाल अपनी प्रशंसा से बिल्कुल भी खुश नहीं था। वह उदास हो गया। जैसे जैसे अध्यापक उसकी प्रशंसा करते, वह और उदास होता जाता और अंत में वह ज़ोर ज़ोर से रोने लगा। अध्यापक को बड़ा आश्चर्य हुआ। उन्होंने गोपाल के कंधे पर हाथ रखते हुए कहा, बेटा, तुमने तो प्रश्न को सही हल किया है। तुम क्यों रो रहे हो? गोपाल ने रोते हुए कहा, गुरुजी, मैं प्रशंसा के लायक नहीं हूँ। यह प्रश्न मैंने स्वयं हल नहीं किया है। इसे मैंने अपने एक मित्र से हल करवाया था। अपनी प्रशंसा सुनकर मुझे बड़ा दुख हो रहा है। आश्चर्य, यानी कि हैरानी। तो बच्चों, जब अध्यापक ने गोपाल को रोते हुए देखा तो उन्हें बहुत हैरानी हुई और उन्होंने गोपाल को पूछा कि तुमने तो सही उत्तर लिखा है, फिर तुम क्यों रो रहे हो? तब गोपाल ने बताया कि वह इस प्रशंसा का हकदार नहीं है, क्योंकि उसने यह प्रश्न अपने एक मित्र यानी कि अपने एक दोस्त से हल करवाया था। इसीलिए उसे अपनी प्रशंसा से खुशी नहीं मिल रही, क्योंकि इसका श्रेय उसे नहीं जाता। गोपाल की बात सुनकर अध्यापक का हृदय भर आया। वे गोपाल की सच्चाई से बहुत प्रभावित हुए। उसकी प्रशंसा करते हुए बोले, बेटा, तुम एक दिन एक सच्चे बालक हो। तुम अवश्य अपने देश का नाम ऊँचा करोगे। अध्यापक की कही हुई बात सच निकली। यही बालक आगे चलकर गोपाल कृष्ण गोखले के नाम से भारत का महान नेता बना। गोपाल कृष्ण गोखले ने अपना पूरा जीवन देश की उन्नति के लिए अर्पित कर दिया। महात्मा गांधी उन्हें अपना गुरु मानते थे और उनका बहुत आदर करते थे। हृदय भर आना यानी कि भावुक होना प्रभावित होना, असर होना अवश्य यानी कि ज़रूर। उन्नति का अर्थ है प्रगति, तरक्की और अर्पित का अर्थ है दे देना।
तो बच्चों, गोपाल की सच्चाई जानकर, गोपाल की सच्चाई सुनकर अध्यापक बहुत भावुक हो गए और उन्होंने गोपाल की प्रशंसा में कहा कि बेटा, तुम अपने देश का नाम एक दिन ज़रूर ऊँचा करोगे, ज़रूर रोशन करोगे, क्योंकि तुम एक सच्चे बालक हो। और अध्यापक की बात एकदम सच हुई। आगे चलकर यही गोपाल एक महान नेता गोपाल कृष्ण गोखले के नाम से प्रसिद्ध हुए, जिन्होंने अपना पूरा जीवन भारत की उन्नति, यानी कि भारत की तरक्की तथा प्रगति के लिए दे दिया, अर्पण कर दिया। और महात्मा गांधी जी भी उन्हें अपना गुरु मानते थे और उनका बहुत आदर करते थे। बच्चों, क्या आप जानते हैं गोपाल कृष्ण गोखले जी और महात्मा गांधी जी भारत के प्रमुख स्वतंत्र सेनानियों में से हैं, जिन्होंने अपना पूरा जीवन देश की आज़ादी तथा देश की उन्नति के लिए समर्पित कर दिया। बच्चों, वे दोनों ऐसा इसीलिए कर पाए क्योंकि उनके पास सच्चाई की शक्ति थी। वह हमेशा सच्चाई की राह पर चलते थे और केवल सच्चाई की राह ही ऐसी है जिससे हम दूसरों को प्रभावित कर सकते हैं। और यही शिक्षा हमें गोपाल कृष्ण गोखले जी तथा महात्मा गांधी जी देते हैं। चलिए बच्चों, अब हम इस पाठ में आए कुछ कठिन शब्दों के अर्थ जानते हैं। प्रश्न, यानी कि सवाल। पीठ थपथपाना, जिसका अर्थ है शाबाशी देना। अंत, यानी कि आखिर। फूट फूट कर रोना, यानी कि ज़ोर ज़ोर से रोना। आश्चर्य का अर्थ है हैरानी और हृदय भर आना, जिसका अर्थ है भावुक हो जाना। प्रभावित होना, यानी कि असर पड़ना। अवश्य, जिसका अर्थ है ज़रूर, और उन्नति का अर्थ है विकास या फिर प्रगति। और अंत में हमारे पास है अर्पित, जिसका अर्थ है दे देना। तो बच्चों, उम्मीद करती हूँ कि आपने इस पाठ से सच्चाई की राह पर चलने की शिक्षा प्राप्त की होगी। धन्यवाद। स्वस्थ रहिए, खुश रहिए।